स्पोर्ट्स से जूड़ी सभी खबरों के लिए अभी हमेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाज में दी हुई बेल एकम को भी दबा दे हलो स्पोर्टियंस वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में इंडिया वर्सेस न्यूजिलेंड के बीच में हैमिल्टन में खेले गए तीसरे और आखरी टीटीटी मैच में न्यूजिलेंड ने टीम इंडिया को चार रनों से हरा दिया आपको बता दे टॉस जीत कर इंडियन टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने पहले गेंद बाजिकार निरने लिया था जो कि काफी गलत रहा न्यूजिलेंड की टीम ने पहले बल्ले बाजिकरती हुए चार विकेट खोकर 212 रन बनाए 212 रन के जवाब में टीम इंडिया 20 ओर में 208 रन बना पाई इस वज़े से टीम इंडिया न्यूजिलेंड से आखरी T20 मैच में 4 रनों से हर गई आपको बता दे यहां मैच आखरी ओर तक चला आखरी ओर में 16 रन की ज़रुरत थी जिन में से पहली दो गेंदों पर 2 रना आए थे अब 4 गेंदों पर 14 रन की ज़रुरत थी अब तीसरी गेंद के ऊपर दिनेश कारतिक श्राइक पर थे दिनेश कार्तिक ने शौट भी लगाया लेकिन कुरुनाल पांडय को रल लेने से मना कर दिया हाला कि कुरुनाल पांडय ने आधी पिच तक तै कर चुके थे और वही दिनेश कार्तिक के इस रननीती पर कॉमेंटरी कर रहे भारत के पूर्व आक्रमक बल्लेबाज गौतम गंबिर काफी नाराज दिखाई दिये गे गौतम गंबिर ने कहा उस समय अगर दिनेश कार्तिक कुरुनाल पांडय को स्ट्राइक दे देते तो शायद भारत मैच भी जित सकता था और गौतम गंबिर ने इसी को मैच का टर्निंग पॉइट भी बताया उसके बाद गंबिर ने कहा कि दिनेश कार्तिक ने over confidence दिखाया हाला कि non striker end पर कुरुनाल पांडय भी 200 की strike rate से batting कर रहे थे और उन्होंने कहा कार्तिक की यही रने नीती काफी गलत रही अगर वो कुरुनाल पांडय को strike दे देते तो शायद आज match का result कुछ और भी हो सकता था गवतम गंबिर के इस बयान से आप सहमत है या नहीं comment section में हमें जरूर बताना आशा करता हूँ दोस्तो आज की भी वीडियो आपको informative लगी होगी अगर लगी है तो वीडियो को like जरूर कर देना share भी कर देना अगर से आप इस channel पे नहीं हो तो बता दू कि मैं ऐसी sports से related videos बनाते रहता हूँ और इस channel पे upload करते रहता हूँ अगर आप sports में दिल्चस्पी रखते हैं तो इस channel को subscribe करके bell icon जरूर दबा देना तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ मेरी अगली वीडियो में तब तक के लिए जय हैं